आज की जो रेसिपी है ना, वो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही इजी है और इस रेसिपी की सबसे बड़ी बात यह है कि ये अपने आप में ही एक कंप्लीट रेसिपी है। मतलब कि इसे बनाने के लिए ना हमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके बावजूद ये पराठा इतना लाजवाब और इतना टेस्टी बनकर तैयार हो जाता है। मैं बात कर रही हूँ पालक के पराठे की। आज मैं पालक का पराठा बनाने वाली हूँ। जैसा कि आपको पता है कि ठंड का सीज़न है तो सब्जियाँ मतलब बहुत सारी सब्जियाँ हमें ठंड में देखने को मिलती है, खाने को मिलती है। साग तो सबसे ज़्यादा मिलता है इस सीज़न में, तो इसलिए मैं आपके लिए अभी लगातार साग की रेसिपी लेकर आई हूँ। मतलब मेथी से, पालक से किस तरह से हम रेसिपीज़ तैयार करते हैं, ये मैं आपको पिछले दो चार रेसिपीज़ से बता रही हूँ। तो आज इसी वजह से मैं लेकर आई हूँ पालक पराठा की रेसिपी। तो पालक को तो मैंने अच्छे से साफ़ करके धो लिया था, मतलब बिल्कुल इसकी मिट्टी विट्टी सब हट गई थी। उसके बाद हमें ना इस तरह से एक बर्तन ले लेना है, उसमें थोड़ा सा पानी डालना है, लगभग आधा ग्लास पानी। और पालक का लगभग मैंने आधा किलो पालक यूज किया है, इसमें डाल देना है और ढक्कन लगा देना है। हमें इसे पाँच मिनट, पाँच से छः मिनट तक उबलते हुए पानी में अच्छे से ब्लांच करना है। जब इस तरह का सॉफ्ट सा हो जाए ना, तो आप करिए गैस को बंद और इसे हमें एक छन्नी की मदद से छान कर इसके पानी को निकाल लेना है और थोड़ा ठंडा होने देना है, क्योंकि हमें इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीसना है। तो गरम-गरम तो हम पीसेंगे नहीं, तो थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो पीसने में आसानी रहेगी। और इसका जो पानी है ना, उसको आप बिल्कुल मत फेंकिएगा, उस पानी को आप आटा सानने में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पालक ठंडा हो चुका है, तो मैंने ये डाला मिक्सर ग्राइंडर के जार में पालक। उसके साथ मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च और अदरक और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। मैं आपको बता दूं कि इस पराठे में ना इससे ज़्यादा आप कुछ भी मत डालिएगा, इन्हीं सारी चीज़ों से तैयार होकर ये पराठा लाजवाब तैयार हो जाएगा। तो यहाँ मैंने ले लिया है लगभग ढाई कप आटा। चार लोगों के चार लोगों के पराठे के लिए ना इतना आटा काफ़ी होता है। आटे में मैंने मिलाया नमक, स्वाद के हिसाब से नमक, और जो मैंने प्यूरे बना कर रखा था पालक का वो। उसके बाद हमें इसे एक अच्छा सा डो लगाना है। तो पहले क्या करना है, अभी इसमें पानी की तो ज़रूरत पड़ेगी ही, तो हमें क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब वो जो मैंने पालक की पानी रखी थी ना छान कर, उस पानी को मैं इसमें डालूंगी, क्योंकि ये पानी में बहुत आयरन है, तो हमें इस पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए, फेंकना नहीं चाहिए। इससे क्या होगा, हमारे शरीर में जो आयरन की कमी है वो पूरी हो जाएगी। तो ठंड में पालक खाने का ये फ़ायदा है कि आपको सप्लीमेंट्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जितना पालक खाओगे उससे आपके खून अच्छे बनेंगे, मतलब आपके शरीर में खून की कमी दूर हो जाएगी।
आटा गूंथने के बाद मैं थोड़ा सा घी रब कर देती हूँ, क्योंकि जब भी हम कोई पराठा बनाते हैं ना, अगर उस पर हम एक चम्मच या आधा चम्मच घी रब कर देंगे या कोई भी रिफाइंड ऑयल रब कर देंगे तो आटा ना बहुत सॉफ्ट हो जाता है। काफ़ी मतलब उसका जब पराठा बनता है ना, वो काफ़ी सॉफ्ट बनता है। तो इसे ना 20 मिनट के लिए ढक कर रेस्ट करने के लिए हम छोड़ देंगे और 20 मिनट बाद इसकी लोई तैयार करेंगे। तो जिस तरह से हम रोटी की लोई लेते हैं ना, जिस साइज़ की, बिल्कुल आपको उसी साइज़ का लोई लेना है। अगर आप इस पराठे को ट्रायंगल शेप में बनाना चाहते हैं, परत वाला, तब आप थोड़ी बड़ी लोई लीजिएगा, लेकिन मैं इसे गोल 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 बनाऊंगी रोटी की जैसा। तो मैं जितना मैं रोटी के लिए लोई लेती हूँ उतना ही साइज़ का मैं यहाँ पे उतना ही बड़ा बॉल लूँगी आटे का। और इसे जिस तरह से रोटी बेलते हैं उस तरह से सूखा आटा लगा लगा कर हमें इसे अच्छे से बेल कर तैयार कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से। पतला, जितना पतला बेलेंगे ना उतना सुंदर सॉफ्ट ही पराठा बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ मैंने तब यहाँ मैं तवे को थोड़ा ग्रीस कर लूँगी ताकि ये चिपके नहीं तवे पे। और जब हम पराठे को तवे पे डालेंगे, ठीक थर्टी सेकेंड्स के बाद हम उसे पलट लेंगे। आपको ध्यान रखना होगा कि आंच को मीडियम ही रखना है। इस तरह के हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट आ जाए तब आप उस पर घी या रिफाइंड कुछ भी रब करिए, आंच को मीडियम ही रखिएगा। और नीचे जो पीछे वाला परत है ना, उसको तो एक मिनट के लिए छोड़ते हैं लो आंच पे, फिर हमारे पराठे बड़ा अच्छा बनते हैं। उसके बाद इसके पीछे भी हम घी रब करेंगे और अब जब पीछे घी रब कर लेंगे ना, तब हम आंच को बिल्कुल तेज कर लेंगे और उसके बाद इसे पलट पलट कर अच्छे से हम सेकेंगे ताकि आगे पीछे बिल्कुल अच्छा सा ये इसके ऊपर रेड स्पॉट आ जाए और ये पराठा थोड़ा क्रिस्पी भी दिखे। तो ये पराठा तो बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। और जब भी आप सर्कल शेप में पराठा बनाए ना, तो मैं आपको एक सलाह देती हूँ कि तवे से उतारने के बाद आप उसको इस तरह से फोल्ड कर कर ही कैसरोल में डालिए। इससे क्या होगा ना, पराठे काफ़ी देर तक सॉफ्ट रहते हैं। तो इस पराठे को एंजॉय करने के लिए मैंने इसके साथ बनाया है ये टमाटर और मूली वाली चटनी, जिसकी रेसिपी मैं पहले ही आपको शेयर कर चुकी हूँ। तो वीडियो कैसा लगा, मेरी पराठे की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक का बटन दबाइएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।